बिग बॉस सीजन 16 का आने वाला एपिसोड यानि की 4 दिसंबर का एपिसोड काफी इमोशनल होने वाला है कंटेस्टन्स के घरवाले फैमली वीक टास के तहट उनसे मिलने आएंगे यही नहीं यह तो फिलहाल नहीं पता लेकिन बिग बॉस जरूर सभी घरवालों को उनके साथ अपने दिल की बात करने का मौका जरूर देंगे जब बिग बॉस मौका देते हैं तो सभी घरवाले इमोशनल हो जाते हैं वहीं शिफ्ठाकरे और प्रियंक का बूरी तरह से रो पड़ते हैं मेकर्स ने 4 दिसंबर के बिग बॉस 16 के अपिसोड का प्रोमो रिलीस किया है प्रोमो में बिग बॉस कह रहे हैं बहुत दिन वीद गए हैं अपनों से दूर आप में से कुछ लोग उनके लिए तड़पसी लिए बैठे हैं चलिए मेरे साथ कुछ दिल की बाद कर लेते हैं इसके बाद सभी कंटेस्टेंट्स बारी बारी से कॉनफेशन रूम में जाते हैं और अपने दिल की बाद बिग बॉस से करते हैं इतना ही नहीं बिग बॉस से कंटेस्टेंट अपनी कमजोरी बताते हुए रो पड़ते हैं प्रियंका रोते हुए बिग बॉस से बोलती हैं मैं एक सिंपल सी लड़की हूँ जिसे शादी भी करनी है घर बसाना है अंकित के केस को लेकर मैं ज्यादा इमोशनल हो रही हूँ लोगों की नजर में मेरी इमेज यही हो जाएगी कि अरे बहुत चिक चिक करती है मुझे ये टेंशन हो गई है कि मुझे आगे काम मिलेगा या नहीं इतना कहकर प्रियंक का रो पड़ती हैं वहीं शिव जब कनफेशन रूम में जाते हैं तो बिग बॉज से अपने दिल की बात कहते हैं वो कहते हैं ये जो दिखता है ऐसे ये बहुत दिमाग से करता होगा पर घरवालों को पता है कि मैं हमेशा दिल की सुनता हूँ मैं इनके सामने रो भी नहीं सकता हूँ नहीं तो मैं वीग दिखूंगा जब अरचना गौतम का नंबर आता है तो वो ये कहकर फूट फूट कर रो पड़ती हैं कि उन्होंने आज तक किसी को कुछ बुरा नहीं कहा और इस घर में आकर वो पता नहीं कैसी हो गई है बिग बॉस से अरचना गौतम कहती हैं कि बिग बॉस मैं कभी किसी का दिल नहीं तोड़ूँगी लाइफ में कभी किसी से गलत नहीं बोलूँगी लेकिन मैं यहाँ पर कैसी बन गई मुझे खुद नहीं पता इन नलायकों के चक्कर में कुल मिला कर आने वाला एपिसोड काफी एमोशनल होने वाला है फिल्हाल इस खबर में इतना ही देश और दुनिया के तमाम खबरों के लिए आप बने रहिए वनिंटिया हिंदी के साथ